मिगी अज दोबारा मोक्का लगया कि मैं मा वैश्णो देविदे चरणा वीच मत्था टेक सक्या मैं बाबा जित्तो जी की भी चुक्किये प्रणाम करना वीर डोगरों की धर्ती को आपके इस चौकिदार का प्रणाम मिठी जाए डोगरे थे बोली ते खंड मिठे लोग डोगरे ये कहावत मैं तब अक्सर सुना करता था जब संगठन मंत्री के रूप में यहां आपके बीच में काम करता था डोगरों की शावर्य गाताएं यहां के कण कण में रची बसी है और हम भाजपा के लोगों की तो रगों में प्रेमना डोगरा जी की त्याग तपस्या आज भी हमें प्रिर्णा उर्रुजा दे रही है यह मेरा सवभाग्य है कि 2019 के चुनाव के लिए जब मैं पूरे देश से आशिरवाद मांगने निकला हूँ तो पहले दीन मुझे जम्मू आने का अउसर मिला है माता वैश्णो देवी के आशिरवाद मुझे प्राप्त हुए है साथियों जम्मू शावर्य की भूमी है स्रम और स्रध्धा की नगरी है आप सभी एक प्रकार से मा भारती की ढाल है मा भारती के वो रक्षक है जो दुश्मन के गोलों और साजिसों का सबसे पहले सामना कर रहे हैं आप सभी के बुलंद हौसले को मैं आदर पुरवक नमन करता हूँ भाई और बहनो आने वाली 11 एप्रिल को आप जब EVM का बटन कमल के फूल के सामने दबाएंगे तो उसकी आवाज देश के भीतर जमे आतंकियों के और आतंकियों के साथियों में खल बदली मचाएंगे ही लेकिन बात यहां टकेगी नहीं सीमा पार भी उसकी गुंज सुनाई देगी सीमा पार आतंकियों की फैक्टरी चलाने वाले आज खौफ में है दर के साएं में जी रहे हैं ऐसा पहली बार हुआ है जब भारत को दहलाने के लिए सीमा पार से आने वाले आतंकि भी सो बार सोच रहे हैं लेकिन साथियों मैं तो हरान हूँ देश के दुश्वनों को सबक सिखाने के इस अभ्यान के बीच ये कॉंग्रेस को और उसके साथियों का आकिर हो क्या गया है समझी नहीं आता है कि क्या ये बही सरदार पटेल की कॉंग्रेस है जिसने राश की एक्ता और अखनित्ता के लिए दिन रात एक कर दिया था मुझे समझ नहीं आता कि ये ये वही कॉंग्रेस है जिसमें रहकर नेता जी सुभाष चंद्रबोस ने आजाद हिंदुस्तान की कलपना की थी साथियों मेरी आत्मा तो यही कहती है नहीं ये वो कॉंग्रेस नहीं है आपका क्या कहना है आपका क्या कहना है आपका क्या कहना है आप कलपना कर सकते हैं जम्मू कश्पीर के मेरे प्यारे भाईयो भ Causekin आप कल्पना कर सकते हैं मोदी विरोध की जीद में कॉंग्रेस के नेताओं को देश का हित दिखाई देना ही बंद हो गया है पूरा देश हर देश्वासी एक स्वर में बात कर रहा है एक सूर में बात कर रहा है और यह कॉंग्रेस के नेता दूसरी बात कर रहे हैं दूसरा सूर अलाप रहे हैं भाई यों भानों बाला कोट में आतंकियों पर बाला कोट में आतंकियों पर भारत ने जो प्रहार किया उसके बाद एक के बाद एक कॉंग्रेस के नेता ऐसी बाते कर रहे हैं जो भारत के पक्षमें नहीं है इतना ही नहीं यहां जम्मु कश्मी में भी सालों तक जो राज करते रहें वो भी ऐसी बाते बोल रहे हैं जो भारत के गाउं का अनपड़ व्यक्ति भी कभी स्विकार नहीं कर सकता है आप मुझे बताईए क्या कॉंग्रेस की यह भासा आपको मंजूर है पीडीपी की भासा मंजूर है एनसी की भासा मंजूर है अरे किसी भी देशवासी को ऐसी बासा कैसे मंजूर हो सकती है जिसकी बातों से तालियां पाकिस्तान में बच्ती हो आज आतंकी और आतंके सरपरस्त यह दुआएं मांग रहे हैं आगर आप पाकिस्तान का टीवी देखे होगे तो पता चल जाएं सोशल मेडिया में बड़पूर आ रहा है वहाँ पर यह हैं वो दुआएं मांग रहे हैं कि कुछ भी हो जाएं चौकीदार उससे जैसे तैसे छुटकारा मिलें और यह महा मिलावटी दिल्ली में आ करके बैठ जाएं क्या देश को यह मंजूर है आपको यह मंजूर है साथ्यों कॉंग्रेस के नामदार के गुरू जो देश विदेश में उनके साथ रहते हैं कॉंग्रेस की नीती निर्धारन करते हैं और वे बिना कोई संकोच बिना कोई लाजसरम बिना कोई लागलपेट हिंदुस्तान की धर्ति पर टीवी मिडिया के सामने आतंकियों को क्लीन चीट दे रहे हैं पाकिस्तान को क्लीन चीट दे रहे हैं मेरे जम्मू के भाईयों बनो जड़ा बताईए जब गुरू ही ऐसा होगा तो चेले कैसे होंगे और चेले के साथ ही कैसे होंगे दो तीन दिन पहले जो कुछ हुआ वह तो और शर्मनाख है नेशनल कांफरेंस के एक उमीदवार द्वारा अनाप सायान बयानवाजी की गई ये पूरे देश ने देखा है देश ये भी देख रहा है कि कैसे कॉंग्रेस ने इन लोगों से हाथ मिलाया हुआ है क्या कॉंग्रेस का हाथ ऐसे ही लोगों के काम के लिए है क्या जो भारत के लिए अनाप सना बोले जो पाकिस्तान का जेजे कार करे और कॉंग्रेस इनको कंदे पर बिठा दे यह आपको मंजूर है क्या कोई देश इसको स्विकार कर सकता है क्या इनको भारत माता की जय कहने में सबस्या है लेकिन आतंगबाद को बढ़ार रखवा देने वालों की जय कहने में उन्हें गर्व हो रहा है ताथ यो आज कॉंग्रेस नेशनल कॉंफरेंस और पीडीपी की साजेदारी ने एक चक्रपूरा कर दिया है जम्मू कश्मेर की स्थिती जो आज है इसके लिए ये तीनों जिम्मेदार है है के नहीं है कॉंग्रेस दिम्मेदार है के नहीं है नेशनल कॉंफरेंस दिम्मेदार है के नहीं है पीडीपी दिम्मेदार है के नहीं है इनी की ही साजेदारी का परणाम है कि इतने वर्षों तक कश्मेरी पंडितों को इतना कुछ सहना पड़ा आतंका जो जहर जमुकश्मीन में घुला है उसके बड़े जिम्मेदार भी यही तीन दल है इनके लिए सत्ता जरूरी है परिवार की आकांचाय जरूरी है वहुस और विरासत को बचाना जरूरी है देश की सुरक्षा देश का मान सम्मान इनके लिए प्रात्विक्ता नहीं है यह माइने नहीं रखता है साथियों कॉंग्रेस के विचारकों का कॉंग्रेस के नीती निर्धारकों का यही रवईया है जिसने आत्म के पनागारों का हौसला बढ़ाया है जिसके कारण जम्मू कश्मीर सहीत पूरे देश को दसकों से भुगतना पड़ रहा है अपनों को खोना पड़ा है यह वो लोग है जिनोंने भारत के हमारे सामर्थ पर भी कभी भरोसा नहीं किया इनके पास बड़े और कड़े फैसले लेने की हिम्मत ही नहीं है यह मरे पड़े लोग है यह विश्वात दिलाने आया हूं यह कितनी भी ताकट लगा दे यह चोकिदार यह चोकिदार इनकी रास्ते पर मजबूती से खड़ा रहेगा आप लोगों ने मुझे बहुत निकट से देखा है आपके बीच में देखा है और वो दिन आपको भी याद होगा दाही दसक पहले लाल चोक पर तिरंगा फैराते हुए जो मैंने कहा था आज भी वोही रूख वोही जजबा वोही आत्रन लेकर के चल रहा हूँ सत्ता के मुह में ना तो मैंने अपने रूख को बड़ला है और आपको बरोसा है आगे भी कोई असी गुंजाइश नहीं बची है आतं के साथी चाहे सिमा पार हो या फिर देश के भीतर एक बात कान खोल करके सुन ले भारत के हितों भारत की सुरक्षा के विरुद उठाया गया एक भी कदम भारी पड़ेगा आज सुरक्षा एजन्सिया अपना काम कर रही है आतंकियों की फंडिंग से लेकर उनसे जुड़े लिंक को खंगाल रही है ऐसे संगठन जो आतंकियों को बढ़ावा देते हैं उन पर प्रतिबंद लगाया जा रहा है भाई और बहनों आज जब पुरानी रीती नीती को बदल रहा हूँ तो कांग्रेस नेशनल कांफरंस और पीडीपी के नेताओं को निंद नहीं आती है तकलीब हो रही है यह आए दिन चोकिदार को गाली देने में जुटे हैं आप मुझे बताईए आपका यह चोकिदार जो कर रहा है वो सही है या नहीं सही है के नहीं जम्मू कश्मीर के हित में जो फैंसले लिये जा रहे हैं वो आपको सही लगते हैं के नहीं लगते हैं मैं ठिक दिसाने जा रहा हूँ अगर जम्मू के लोगों को चोकिदार पर विस्वात है है ना पक्का है हर गाउं में है हर गली में है हर घर में है अगर आपका इतना भी स्वास है चोकिदार पर तो पक्का लिखके रखिये ये महा मिलावटी लोगों की महा गिरावटता है साधियों एलो सी और सीमा से सटे अनेग गावों को पाकिस्तान की नापाक हरकतों के चलते दिक्कत हो रही है इसका मुझे पूरा है साथ है अपनी बॉखलाहट इस बॉखलाहट में वो हमारे गावों को रहाईश्ची बस्तियों को हमारे पशुओं को निशान बना रहे है लेकिन आप आसवस्त रहिए कि ये लंबे समय तक नहीं चलेगा जिस सामर्थ के साथ जितनी शक्ति से हमारी सेना जबाब दे रही है उसके सामने ज्यादा दिन वो तिक नहीं पाएंगे आपको क्या लगता है आपको क्या लगता है तिक पाएंगे एक तरफ हमारी सेना सही जबाब दे रही है तो दूसरी तरफ सरकार आपकी सुरक्षा और सुविता का भी इंतजाम कर रही है इसके लिए सीमा पर करीब 20,000 मंकर बनाए गए है साथियों जीवन अमुल्य होता है उसे पैसों से नहीं तोला जा सकता है लेकिन अगर दुर्भाग्य से नापाग गोली बारी से किसी की जान चली जाती है तो उसका मुवावजा भी पाँच गुना बढ़ा दिया गया है साथियों हिंसा और साजिस के प्रती अपनी लड़ाई को लेकर मेरी शक्ती और मेरा विश्वास इसलिए भी बढ़ रहा है क्योंकि मुझे जम्मू कश्मी के युवाज चोकिदारों का समर्थन मिल रहा है माता और बहनों के असिरवाद मिल रहे हैं यहां के नवजवान सेना और दूसरे सुरक्षा बलों में भरती होने के लिए बारी संख्या में आगे आ रहे है हमारी सरकार ने यहां के युवासात्यों की भावनाओं का सनमान करते हुए अवसरों में भारी बुद्धी की है सेना और केंद्रिय बलों में एक विशेज भरती अभ्यान के तहट बीस हजार से अधिक युवासात्यों को हमने भरती कराया है कि शाथियों आपका ये चौकिदार राश्ट्र रक्षा के लिए भी पूरी तरज समर्पित है और जम्मू कश्मीर के संतुलित विकास के रपती भी उतना ही सजग है फोर लेन की सडके हो एम्स मेडिकल कॉलेज आयायम आयाइटी हो सिक्षा और स्वास्त से जुड़े ऐसे अनेक प्रोजेक्ट जम्मू को मिले है किस्तवार में बड़े हाइड्रो एलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट का सिलाने आस तो मैंने पिछले मेंने ही किया है इसके अलावा जम्मू का रिंग रोड हो चेदाम नजी पर बना इंद्री पत्तन परग्वाल पूल हो चेनानी नशारी टनल हो चेनानी गोहा चड़क हो जम्मू अकनूर फोर्लेंड चड़क हो सुन्दर्बनी नौशेरा रजोरी और सुन्दर्बनी के रास्ते पूंच तक यहां का नेशनल हाइवे हो ऐसे अनेख प्रोजेक्ट से यहां की कनेक्टिविटी का सुद्रद होना सुनिश्चित हुआ है साथियों इन सभी कारियों के बीच आप याद रखियेगा कि कॉंगरेस, नेशनल कानफरंस और पीडीपी सबने जम्मू के साथ चल किया है बेदभाव किया है विकास के तमाम प्रोजेक्ट को लटकाने और भटकाने का काम किया है जम्मू में विक्रम चोक से गांधी नगर तक के फ्लाइव ओवर की मांग कितने साल अरकी सी हमने उसे पुरा किया है साथियों आपका ये चोकिदार विकास की पंच धारा यानि बच्चों को पढ़ाई बुजुर्गों को दवाई युवा को कमाई किसान को सिंचाई और जन जन की सुनवाई ये सुनिस्चित करने के लिए प्रतिवर्द है कि इसी सोच के साथ हमने बड़े कदम उठाए हैं जिनका लाप पूरे जम्मू कश्मीर को भी मिला है पी-एम किसान सम्मान निधी के तहट जम्मू कश्मीर के लगभग चौदा लाग किसान परिवारों को सीधी मदद मिलना तै हुआ है इस मैंसे साड़े चार लाग को पहली किस मिल चुकी है बाकियों के खाते में भी बहुत जल्द मदद पहुँच जाएगी आईशमान भारत योजना के तहट यहां के छे लाख गरीब परिवारों को पांच लाख रुपिये तक के मुप्त इलाग की सुविदा सूनिस्चिद हुई है ऐसे ही नव लाख से अधिक गरीब बहनों को मुप्त गैस कनेक्शन दिया जा चुका है तो पचीस हजार से अधिक गरीबों के पक्के घर बनाए जा चुके अभी जिनको गैस कनेक्शन और गर नहीं मिला है उनको भी मैं विस्वाद दिलाना चाहता हूँ उनको भी बहुत ही जल्द उनका ये हक मिल जाएगा साथियों गरीब परिवारों के लिए हमने ऐसे अनेक काम तो किये ही है मद्यंबर के लिए भी बहुत बड़ा कदम इस बजेट में उठाया है पांच लाख रुपे तक की कर योग्याई पर टेक्स हमने पूरी तरह से माप कर दिया है भाई और बहनों देश के साधनों और संसाधनों में हमारे युवास साथियों को अफसरों की समानता मिले सरकारी सेवाओं और सिक्ष्ण संस्तानों में सबको भागिदारी मिले इसके लिए हमने अनेक बड़े कदम उठाये है दो फैसले हैं जो भाजपा की और कॉंग्रेस की नीति और नियत को साप साप उजागर करते हैं अंतर राष्टिय सिमा पर बसे लोग लंबे अर्थे से आरक्षन की मांग कर रहे थे कई सरकारें आई और चली गई लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया पिछले महने ही हमारी सरकार ने बड़ा फैसला लिया और राज्य सरकार की सेवाओं में अंतर राष्टिय सिमा पर बसे लोगों को तीन प्रतिशत आरक्षन का प्रावधान कर दिया इसी तरह पहड़ी लोगों के लिए भी तीन प्रतिशत का आरक्षन दिया गया और दूसरा फैसला भी आरक्षन से जुड़ा है यह मांग भी दसकों से हो रही थी लेकिन कॉंग्रेस की वोट बेंक की राज़िती आड़े आती थी वो फैसला भी हमने किया सामान्य वर्ग के गरीब परिवारों को आरक्षन की मांग देश में दसकों से हो रही थी लेकिन किसी में सम्विदान समसोदन की हिम्मत नहीं थी हमने इच्छा सकती दिखाई और गरीबों के लिए दस प्रतिशाद आरक्षन आज लागू हो चुका है यही सबका साथ सबका अभिकात का हमारा मंत्र है और इसी पर हम आगे बढ़ रहे हैं साथ यो इसके साथ ही कि पाकिस्तान से आए सरीना थी परिवारों और पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मिर से आकर यहां बसे भहन भाईयों का भी द्यान रखा बहा रहा है भायो भहनों कि सारे काम इसलिए हो पा रहे हैं कियों हो पा रहे हैं यह सब क्यों हो पा रहा है किया कारण है क्या कारण है कारण मोदी नहीं है यह मोदी के कारण नहीं हो रहा है यह आपके एक वोट के कारण हो रहा है आपके वोट की ताकत है कि 2014 में आपने आपका एक वोट देकर मेरा होसला बढ़ाया था आपने जो पिछला वोट दिया था उसका नतीजा आप देख रहे हैं दिख रहा है यह नहीं दिख रहा है आपका वोट काम में आया यह नहीं आया आपके लिए उप्योगी हुआ कर नहीं हुआ अब इस बहां हर आपका वोट जम्मू कश्मीर के विकास को नई उचाहियों पर ले जाएगा सम्रज्जा सुरक्षित राज्य बनाएगा आपके चौकीदार के ऐसे ही अनेक प्रयासों की रोशनी में ग्यारा अप्रिल के दीन आपको पोलिंग बुथ में बारी संख्या में जाना है आप सब वोट देने जाएंगे और उको भी वोट देने के लिए कहेंगे आज की मेरी बात गर-गर पहुँचाएंगे एक-एक मद्दाता को समझाएंगे आपका एक वोट नए भारत की नीति और नेत्रत्व को मजबूत करेगा आपका वोट मजबूत सरकार और मजबूत भारत की राहताय करार करेगा आप यहाँ हम सभी को अपना आशिरवाद देने के लिए इसके लिए आपका बहुत-बहुत आभार व्यक्ता करता हूँ मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की एक और नारा बोलेंगे मैं कहूंगा मैं भी आप कहेंगे मैं भी मैं भी मैं भी सब चोकिदानों को नमस्कार धन्यवाद करता हुआ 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 है